सीमान्चल सद्यों से बाढ का कहर छेलता आ रहा है हर साल यहां सैलाब आता है और हर साल भयावे तबाही होती है विडम बना देखे कि सीमान्चल के किशनगन, कटिहार, अरर्या और पूर्णिया में सेकुलर पार्टियां मसलन राजद और कॉंग्रेस लंबे अर्से से सत्ता का सुख भोगती रही लेकिन सैलाब की तबाही को रोकने के लिए कभी किसी ने मजबूती से सरकार के समक्ष अपनी बात नहीं रखी अगर रखी होती तो आज मौजुदा बिधायकों को बिधान सबा के बाहर तख्तिया लिए अपने हक के लिए आवाज बुलंद करनी नहीं पड़ती अब सवाल ये है कि जब जनपरती दी हमारी समस्याओं के समधान के लिए सक्षम नहीं हैं तो फिर किस बुनियाद पर उन्हें जनता जिताती रही है क्या अपनी बरबादी और तबाही के लिए हम खुच जमेदार नहीं हैं क्या हमें चुनाओ के दोरान धर्म और जाती राजनिती से उपर उटकर वोट देने का सोचना नहीं चाहिए ये वो सवाल है जिस पर सीमान चल के सभी जनता को गंभीरता से सोचने की जरूरत है अभी हाल ही में बाइसी, अमोर और बहादुर गंज में नदी कटाव से काफी शती हुई इसी को लेकर सीमान चल के AIMIM के पाचों बिधायकों ने बिधान सभा के बाहर तख्तिया लिए अपनी आवाज बुलंद की मीडिया के जरिये सरकार का इस ओर ध्यान आकरशित करने की कोशिश की हाला की AIMIM परदेश अद्धिक्श वो अमोर विधायक अख्तुर लिमान समित AIMIM के कई विधायक ये कहते सुने गए हैं कि बिहार की नितीज सरकार उनके साथ सोतेला सलुक कर रही है उन्हें इग्नौर करती रही है जबकि सरकार इन आरोपो को सीरे से खारित चरती रही करोरों की मालियत तबाह हो रही है हजारों हेक्टियर किर्शी भूमी जमीन बरबाद हो रही है वहाँ पर डोक, माननदा, कनकई, परवान, दास, इत्यादी नदियों से इत्रक भीशन कटाओ है कि पूरे बिहार में कहीं नहीं है, करोरों कमल के हजारों करोर का बजट है लेकिन वहाँ के लोग लोग फूटी कौडी नहीं है इसलिए हम लोग पूरी मद्बूदी के साथ लाई लाई हैं कि अब हमें लगता है कि डूब कर मर जाने से बेतर है कि सड़कों पर दब कर मर जाएं सिवाए अब सड़कों पर आने के लिए और फासी के भंडे में लटकने के इलावा उस इलाके का कोई उपाय नहीं है सबसे गरीबी रिखा में कम सबसे दा पलायन वहाँ पर जमीन डखकर भूके मर रहे हैं लोग और सरकारी तंदर कोई बास सुनने के लिए तयार नहीं है हम लोगों ने मुखमंतरी माने मुखमंतरी से लेकर बिभाग के मंतरी तक बिभाग के कमिशनर तक हर जगह हम लोगों ने बात कि है लेकिन हमारे समस्याओं का न्यापरुक निदान नहीं हो रहा है उसके लिए पूरी लडाई हम लोग कर रहे हैं अब सवाल ये है कि चुनाओ के दौरान हक चीन लाने की बात कहने वाले ये नेता केवल बिधान सबाग के बाहर तख्तिया लिए मीडिया की सुर्ख्या बटोरेंगे या फिर सदियों से बाहर की मार जेल रही अवाम के साथ मिलकर बिहार की नितीज सरकार के खिलाफ हला बूल आंदूलन करेंगे बाहर का लिदान करो